हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो रिया कुकिंग क्लासेस, माइनेम इस रोहिनी फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे डिलिश्यस वाइट फॉरेस्ट केक चलिए तो ये केक बनाना स्टार्ट करते है White forest cake बनाने के लिए यहाँ पे मैंने vanilla cake sponge लिया है ये मैंने homemade cake premix से बनाया है इस cake sponge को मैंने थोड़ी दिर वेले बना के फ्रीज में रखा था दो घंडे पहले cake sponge को फ्रीज में रखना compulsory नहीं है लेकिन अब जब हम cake sponge को freeze में थोड़ी दिर रखते हैं तो वो थोड़ा सा hard होता है तो cake slice जब हम करते हैं layer cut करते हैं तो थोड़ा finishing के साथ cut होता है अब इस cake sponge को मैं 3 layer में cut करके लेती हूँ उपर ये छोटा सा dome है उसे में level करके लेती हूँ देखिए इस cake sponge में कितना मस्ट जाली आया है इस cake sponge को बनाते समय कुछ भी gel वगेरा नहीं डाला है फिर भी ये कितना sponge और moist बनता है cake sponge जैसे हम रोटी को गुमाते हैं उसी तरह हमें इस cake sponge को गुमाते हुए ये layer को हमें अच्छे से cut करना है ये हमारा cut हो गया first layer स्टार्टिंग में हमें चाकू से mark करना है और जहाँ पे मने mark किया है वहाँ पे हमें चाकू को एकदम हलकी हाथ से पकरना है और एक हाथ से हमें sponge को ऐसे turn करना है रोटी जैसे गुमाते हुए वैसे गुमाना है तो हमारा ये layer finish के साथ cut हो जाएगा तो देखिए ये हमारा केक का सेकेंड लेयर जो है कितना थीन कट हुआ है एकड़म परफेक्ट फिनिशिंग के साथ इस वाइट फॉरेश्ट केक के स्पॉंच को मैं रोज सिरप से सोप करने वाली हूँ यहाँ पर एक बाउल में मैंने लगबख एक टेबल स्पॉन इतना रोज सिरप लिया है इसका मुझे पतला कंसिस्टन्सी चाहिए तो मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी आड़ कर रही हूँ अगर ये फ्लेवर आपको पसंद नहीं है तो इसकी जगह पे आप स्ट्रॉबेरी क्रश में पानी आड़ करके वो भी सोकिंग के लिए यूज कर सकते हो आप सिंपल वाटर से या शुगर सिरप से भी स्ट्रॉबेर करके लिया है ये तीन स्पेचुला इतना विपिंग क्रीम है इसके अंदर मैं एड़ कर रही हूँ वाइट चॉकलेट घनाश वाइट चॉकलेट घनाश के लिए मैंने रेशो लिया है 3S to 1 मतलब तीन पार्ड अगर आप चॉकलेट लेते हो वाइट चॉकलेट तो आपको एक पार्ड फ्रेश क्रीम लेना है वाइट चोकलेट घनाश और वीप क्रिम को अच्चे से मिक्स करना है वाइट चोकलेट घनाश आपको फिलिंग के लिए नहीं यूज करना है वीप क्रिम के साथ तो उसकी जगह पे आप थोड़ा सा स्ट्रॉबेरी क्रश भी यूज कर सकते हो अब हम केक को आइसिंग करेंगे केक का फर्स्ट वाला लेयर यहाँ पे मैंने लिया है आज केक को आइसिंग करते समय में ये रिंग का यूज करने वाली हूँ यहाँ पे मैंने ये केक स्पॉंज के साइज का रिंग लिया है starting में हमने जो रोज सिरप आड़ करके पाने रेड़ी करके रखा था उसको मैने bottle में भर के लिया है और उससे हमेंस sponge को सोग करना है आप इस sponge को simple water या sugar सिरप से भी सोग कर सकते हो अब इस layer के उपर हमें ready filling डालना है अब हमें ये cream spread करने के लिए थोड़ा सा bend वाला जो palette knife होता है उसका use करना है उसका use करके ये cream हम easily ऐसे इस layer के उपर spread कर सकते है अब इस layer के उपर मैं थोड़ा से 13 cherrys जो मैंने बारी चॉप करके लिए हैं वो डाल रही हूँ इसकी जगह पे आप white choco chips या white chocolate chop करके डाल सकते हो अब हमें रखना है cake का second layer इस layer को भी हमें अच्छे से soak करना है अब इसके उपर भी हमें डालना है जो ready filling हमने बना के रखा था वो उसे भी हमें palette knife से अच्छे से इस layer के उपर spread करना है और अब cream को अच्छे से spread करने के बाद इसके उपर भी हमें थोड़े से chopped cherries डालने है अब हमें ring को थोड़ा सा उपर उठाना है अब cake का जो सबसे last वाला layer था उसे मैंने सबसे first में रख दिया है इसका butter paper हमें दीरे से निकालना है और इस layer को भी हमें अच्छे से soak करना है अब जो हमने ring डाली थी उसे हमें दीरे से निकालना है आप देख सकते हो ring डालने से कितना अच्छा finishing आया है ज्यादा cream भी नहीं waste होता है अब इस cake को हमें cream से cover करना है जो हम filling बनाते हैं cake के लिए उसे हमें सिर्फ cake के अंदर layering करते समय डालना है और जो plain cream है उसे हमें ये cake को cover करना है उपर का cream spread करने के बाद जो extra cream side में आता है उसे हमें cake के side में अच्छे से spread करना है palette knife से और इसी तरह हमें cake को पूरा cream से cover करना है अब जो cream हमने spread की है उसे हमें finishing देना है उसके लिए scrapper को हमें थोड़ा सा open पकड़ना है और turning table को scrapper की तरफ turn करना है अब cake के उपर जो extra cream आया है उसे हमें palette knife को थोड़ा सा open पकड़ के अंदर की तरफ ऐसे push करना है ये करते समय में palette knife को बार बार clean करना है कभी आपका cake का जो finishing है वो अच्छा हैगा अब इस cake का finishing हो गया है इस cake को अब मैं cake board के उपर shift कर रही हूँ cake को एकदम हमें हलके हाथ से उटाना है और दूसरे हाथ में हमें cake board को लेना है और इस तरह हमें इस cake को cake board के उपर shift करना है अब हम केक को थोड़ा डेकोरेट करेंगे यहाँ पे मैंने टूथपिक लिया है टूथपिक से मैं उपर की तरफ केक के टॉप पे ऐसे राउंड में मार्क कर रही हूँ जहाँ पे मुझे डिजाइन बनाना है अब केक के साइड में भी जहाँ तक मुझे डिजाइन बनानी है वहाँ पे भी मैं टुथपिक से ऐसे मार्क करके ले रही हूँ अब यहाँ पे मैंने पाइपिंग बैक के अंदर नूर वन नमबर का नोजल डाला हुआ है यह नोजल इस डिजाइन के लिए कंपलसरी नहीं है मेरे पास है इसलिए मैं यूज कर रही हूँ आप पाइपिंग बैक के अंदर डायरेक क्रीम डालके पाइपिंग बैक को सामने से थोड़ा सा कट लगा के उससे भी यह डिजाइन आसाने से बना सकते हो मुझे क्रीम में थोड़ा सा लाइट पिंग कलर चाहिए मेरे पास है मैजिक का रेडियंट पिंग कलर है यह जेल कलर है इसका थोड़ा सा ड्रॉप मैंने क्रीम में डाल दिया है और उसे अच्छे से मिक्स किया है तो क्रीम में यह अच्छा सा लाइट पिंग कलर आ गया है अब ready cream को मैंने piping bag के अंदर डाल दिया है piping bag को हमें straight पकरना है थोड़ा सा प्रेस करना है और roughly हमें ऐसे ये design डालते हुए जाना है जहाँ पे हमने mark किया है वहाँ तक friends ये design दिखने में बहुत सुन्दर दिखता है और ये design का use आप अलग-अलग cake में भी कर सकते हो इसमें ज़्यादा cream भी नहीं लगता है mark करके लेने से ये design डालने में भी बहुत easy जाता है और इसका finishing भी बहुत अच्छा आता है पुरे round में ये design बनाने के बाद आपको अगर कही भी space दिख रहा है तो आप वहाँ ये थोड़ा-थोड़ा design बना सकते हो और ये जगव फिल कर सकते हो अब यही same design हम cake के side में भी बनाएंगे जहाँ तक हमने mark किया है वहाँ तक cake board को carefully थोड़ा सा cross पकड़ना है piping bag को भी थोड़ा सा cross पकड़ना है थोड़ा सा press करना है और ये design हमें बनाते जाना है nozzle और cake में थोड़ा सा हमें distance रखना है और जहाँ तक हमने mark किया है वहाँ तक ये design बना के हमें complete करनी है cake के top पे हम rosette बनाएंगे उसके लिए piping bag के अंदर मैंने नूर 2 नंबर का nozzle डाला है उसे 2D nozzle भी बोला जाता है इससे हम इस cake के उपर छोटे छोटे रोजette बनाएंगे piping bag के अंदर मैंने same वही light pink कलर का क्रीम डाला है जो हमने side के design में भी use किया था जो design हमने light pink कलर में बनाया है वही same design आप white cream से भी बनाते हो तो भी बहुत अच्छा दिखता है अब यहाँ पर मैंने white chocolate compound को grate करके लिया है grate करके इसे मैंने 5 मिनिट के लिए फ्रिज में रखा था इसे मैं थोड़ा cake के middle में डाल रही हूँ अब यह grate किया हुआ जो white chocolate है उसे मैं cake के side में भी थोड़ा थोड़ा लगा रही हूँ ये काम हमें एकदम हलके हाथ से करना है cake के पूरे round में मैंने white chocolate लगा दिया है अब cake board के उपर जो extra chocolate है उसे हमें इस तरह clean करना है देखिए cake के side से पूरे round में मैंने white chocolate अच्छे से लगा दिया है अब यहाँ पे मैंने कुछ can cherries ली है उन्हें मैं जो हमने rosette बनाए है उनके उपर रख रही हूँ सारे rosette के उपर मैंने cherries को रख दिया है अब cake के side में मैं simple border बना रही हूँ उसके लिए piping bag के अंदर मैंने 1M nozzle डाला है piping bag को थोड़ा सा cross पकड़ना है खोड़ा सा press करना है और उठाना है तो यह simple से flowers का design ready होता है इसी तरह यह border भी complete हो गया है तो friends इसी तरह यह हमारा white forest cake तयार है खाने के लिए अब last में मैं इसके उपर एक cake topper लगा देती हूँ देखिए किता मस दिख रहा है यह cake अब इस cake का एक slice मैं आपको cut करके दिखाती हूँ यह cake बहुत ही delicious और soft बना है वाव देखिए इस cake के layers कितने finishing के साथ आए है तो friends यह cake आप ज़रूर try कीजिए और ऐसे ही अलग-अलग cake के designs अलग-अलग recipes देखने के लिए मेरे चैनल को like कीजिए, share कीजिए और subscribe कीजिए मिलेंगे next वीडियो में तब तक के लिए बाई, thank you